नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे चैनल पे। आज हम बात करेंगे repotting के बारे में। ये जो वैसे तो हमारा पौधा भी ये Dracaena Fragrans का पौधा है, इसकी काफ़ी वैरायटीज़ आती हैं। हमें आज इस video में repotting की जानकारी मिलेंगी कि आप इजी टू कैसे आप रिपोर्ट कर सकते हैं किसी भी नाजुक plant को, क्योंकि आप इसके आप इसकी जो शाखाएँ आप देख पा रहे होंगे बहुत कमज़ोर हैं। और पर मैंने अभी आपको इसके सॉइल में दिखाया है कि जो इसके रूट्स बाउंड हैं वो काफ़ी फैल चुके हैं, जो ऊपर आ रहे हैं। तो ये आपको एक सिम्टम होते हैं कि आपको कब repotting करनी है। देखो पूरे इसके जो रूट्स हैं, इसकी जड़ें हैं, वो पूरी ऊपर आ चुकी हैं। तो इसमें क्या होता है कि जो पौधे के जो ग्रोथ है वो रुक जाती है, तो उसे हमारे को काफ़ी ज़रूरी हो जाता है repotting करने का। तो अभी हमने दिखाया आपको कर, दिखा रहे हैं कि देखिए इसकी जड़ कितनी सारी ऊपर आ चुकी हैं। तो इसीलिए हमारे को इसकी ज़रूरत पड़ गई है repotting की। तो हम आपको repotting करके दिखाएंगे कि इस video में यही इम्पोर्टेंट है कि आप ये कमज़ोर शाखा वाले plant को कैसे repotting कर सकते हैं, क्योंकि आप अगर ऊपर से करते हैं, खींचते हैं, तो ये शाखाएं टूटने का एक रहता है, plant मरने का। तो अभी हम पहले मिट्टी को ढीले कर लेंगे। तो गमले में थोड़ा-थोड़ा हम एक प्रेशर दे के थोड़ा ढीला कर लेते हैं। वैसे इसकी ज़रूरत भी नहीं होती है, पर हमने पहले ही कल इसमें मिट्टी में पानी डाल के एक थोड़ा एक नमी बना ली थी इसकी। और इतनी भी नमी नहीं रखनी है कि आपका जो पौधा है वो डायरेक्ट निकल जाए बाहर। अब देखिए हम आपको दिखाते हैं इसमें आपको सबसे पहले क्या करना है, पॉट को डाउन करना है। आपको पहले बैठ जाना है, पॉट को डाउन करिए। और सबसे मेन जो इसकी जो शाखाएं हैं, जो मोटी शाखाएं होंगी, वो एक साथ इसे पकड़ने का है। और पैरों से गमले के पे एक बनाए रखिए। देखिए कितना इजी तरीके से आप ये निकल जाता है। देखिए हमने क्या करा, सिर्फ पैरों को गमले पे रखा और उसके बाद थोड़ा सा पुश करा, अपनी तरफ पुल करा, तो ये कितनी जल्दी बाहर आ गया। अगर आप इसे यही खड़े करके आप इसे खींच रहे होते, निकाल रहे होते, तो ये जो है पौधा है आपका वो वहीं से टूट जाएगा और ये पौधा बाहर नहीं आता आपका। इनकी देखिए आप इसकी जो रूट्स है कैसे फैल चुकी हैं। अब आपको पता चल गया होगा कि इसकी कितनी ज़रूरत थी इसको चेंज करने की। तो अभी हम क्या करेंगे, जो इसके जो सारे स्ट्रेंथ ये रूट्स हैं उसे कट कर लेते हैं हम, और इसमें जो थोड़ी मिट्टी है उसको हल्का कर लेते हैं, ताकि नीचे से फिर आप इसको दोबारा से रूट्स डेवलप करने में ईजी आसानी रहेगी और ये हमारा जो पौधा है वो आगे और ग्रोथ करेगा। तो मैं इस अपने गार्डन टूल्स की मदद से इसकी जो जड़ें हैं इसकी उसे काट लेता हूँ और जो मिट्टी है उसे थोड़ा हल्का कर लेते हैं हम। और हम ऊपर से कुछ नहीं करेंगे क्योंकि उसके बाद हमारा जो ये plant है वो शौक में जाने का इसमें रहता है कि शौक शौक में जा सकता है। तो इसलिए हम इसके जो रूट्स रूट्स हैं उसको साइड कर लेते हैं। और ये जब आप काम करते हैं तो आपको पता है कि थोड़ा फैल सा जाता है मिट्टी विट्टी, तो आप क्या करेंगे, जो मिट्टी को वेस्ट नहीं करना है, क्योंकि जो इसकी जो सॉइल है वो वापस हम इसी गमले में ऐड कर देंगे, ताकि हमारे को कोई एक्स्ट्रा सॉइल या कोई खाद वगैरह डालने की ज़रूरत ना पड़े। हम वो बाद में ही देखेंगे जो हमारे को फर्टिलाइज़ करना है। तो आप किसी भी प्लांट के लिए है, ये कोई ऐसी के लिए नहीं है, तो किसी भी प्लांट के लिए है। आप सिंपल गमले को डाउन करेंगे, पैर को लगाएंगे, शाखाएं आप डाउन साइड से पकड़ेंगे, ऊपर से नहीं, डाउन साइड से जहाँ से ये मजबूत होती हैं, और एक बार इसको पुल करेंगे, अपनी तरह खींचेंगे, प्रेशर पैरों का गमले पे रहना चाहिए, तो बहुत इजी तरीके से निकल जाता है। ये नहीं आप एकदम शौक तरीके से इसको झटका दें, ऐसा नहीं होता है। आप इसे नॉर्मल थोड़ा सा पुल करेंगे, ये बाहर आ जाता है। तो और ये जो पत्थर होते हैं ड्रेनिंग सिस्टम पे ये लगाना बहुत ज़रूरी होता है, ताकि इससे जो एयर है वो पास होती रहे और हमारा जो पानी है वो रुके ना गमले में। यही एक बेस्ट क्वालिटी होती है किसी प्लांट को लगाने की। तो हमने इसका जो पत्थर है वो ड्रेनिंग सिस्टम पे लगा दिया है, ताकि जो हमारी मिट्टी बाहर ना जाए, सिर्फ पानी पानी इसका जो है बाहर जाते रहे और ऑक्सीजन भी मिलता रहे हमारे पेड़ को। और देखिए अब हम इसकी जो सॉइल है उसको दोबारा से हम डाल लेते हैं इसमें। ये जो हमारा पौधा है ये डायरेक्टली इंडोर प्लांट भी होता है, आप या सेमी शेड में इसे रख सकते हैं। ये एयर प्यूरीफायर का बहुत अच्छा काम करता है। और मैंने जो सारी मिट्टियाँ निकाली थी वो उसको गमले में वापस डाल रहा हूँ। जो रूट्स है वो थोड़ा अलग कर लेंगे हम, मैंने ताकि जो अब क्या होगा कि अब इसमें जो रूट्स हैं उसे डेवलप होने में कोई ज़्यादा परेशानी नहीं होगी और ये कंजस्टेड नहीं फील होगा इस पौधे को और अच्छी ग्रो करेगा। इसमें देखिए काफ़ी इसमें नई नई ब्रांचेस भी निकल रही थी, नीचे से ही ये निकल रही थी इसमें। अब सिंपल हमने देखो अपने जो बाकी का है जो पूरी जड़ें थी एक साथ बंच में, तो उसे हमने दोबारा इसमें सेट कर दिया है। तो अब क्या है, ऊपर सारी जड़ें नहीं आएंगी, इसके जो रूट्स ऊपर नहीं आएंगी, नीचे ही नीचे ही डेवलप होंगी और ये हमारा पौधा बहुत अच्छी तरह से चलेगा। तो आप ऐसी ही इजी तरीके से किसी की भी repotting कर सकते हैं। हर दो तीन साल में, चार साल में करना पड़ता है पौधे की repotting के लिए, अगर आपने गमला थोड़ा छोटा ले रखा है तो। video कैसी लगी हो, video अच्छी लगी हो तो video को लाइक करना ना भूलें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगली video में, जब तक के लिए हैप्पी गार्डनिंग।